दोस्तों, आप इस नुस्खे की मदद से आप अपने गंदे पीले दांतों को मोतियों की तरह बिल्कुल चमका सकते हैं। दोस्तों, गंदे पीले दांतों की वजह से मुंह से बदबू आने लगती है, जिससे आपसे लोग दूरी बनाए रखते हैं, क्योंकि जो मुंह से बदबू आती है वो इतनी ख़राब लगती है कि बहुत से लोगों को तो कदापि बर्दाश्त नहीं होती है। और तो और बहुत से लोगों को मुंह की बदबू बहुत ही ख़राब लगती है, जिससे उल्टी भी होने लगती है, क्योंकि मुंह की बदबू इतनी ख़राब चीज़ है कि इसके बारे में कुछ कहना ठीक नहीं है। बट दोस्तों, आप बिल्कुल घबराइए नहीं, वीडियो को एंड तक ध्यानपूर्वक देखते रहिए और वीडियो पसंद आए तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हेल्थ से जुड़ी जानकारियां मैं डेली लेकर आते रहता हूं। तो दोस्तों, इन दांतों की पीलेपन की समस्या या मुंह से बदबू आने की समस्या से निजात पाने के लिए आपको सिंपल सी उपाय करनी है। तो सबसे पहले आपको लेनी है हल्दी पाउडर यानी टर्मरिक पाउडर। दोस्तों, हल्दी पाउडर तो आपके किचन में हमेशा मौजूद रहता है, क्योंकि डेली खाना बनाने में यूज होता है। तो मात्र आपको इतनी सी मात्रा में हल्दी पाउडर ले लेनी है। अब जो आपको दूसरी चीज़ लेनी है वो है नमक। दोस्तों, नमक आप कोई भी ले सकते हैं, जैसे सेंधा नमक, काला नमक या साधारण नमक। तो आपको इतनी सी मात्रा में नमक ले लेनी है। अब जो आपको तीसरी चीज़ लेनी है वो है शुद्ध सरसों का तेल, जिससे हमारे घरों में खाना बनाया जाता है, जैसे पूड़ी, पकवान, पकौड़े आदि। तो आपको इतनी सी मात्रा में शुद्ध सरसों की तेल ले लेनी है। अब इन तीनों चीज़ों को ऐसे मिक्स कर लेनी है जैसा कि आप इस वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं, वैसे आपको भी कर लेनी है। अब इसे अपने उंगलियों से लेकर ऐसे रगड़ रगड़ के अपने दांतों पर रगड़ते रहना है, जब तक कि आपके दांतों से पीलेपन न हट जाए। दोस्तों, यह प्योर अपने आप पर आजमाया हुआ नुस्खा है, आप एक बार आजमाकर ज़रूर देखिए, इसका असर मात्र आपको 1 से 2 दिनों में दिखाई देने लगेगा, क्योंकि इस उपाय से आपके गंदे पीले दांत तथा मुंह से बदबू का आना जैसी समस्याएं बिल्कुल रूप से दूर हो जाएगी और आपका दांत बिल्कुल मोतियों जैसा चमकीला दिखाई देने लगेगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके, बाय बाय।